अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Zulfa Jahan. आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। कुछ दिनों का ब्रेक दे दिया था अपने आप को, क्योंकि एक ही काम करते करते इंसान कभी बोर हो जाते हैं, तब ये छोटा सा ब्रेक की ज़रूरत पड़ती है दोबारा से एनर्जी गेन करने के लिए। बस उसी की वजह से वीडियो नहीं डाल रही थी। तो आज का वीडियो जो है, मैं मिर्ची का पेस्ट बनाने वाली हूँ और वो कैसे प्रिजर्व करूँगी उसी के ऊपर। तो इसके लिए मैंने लिया मिर्ची, एकदम देगी वाला लाल मिर्च, यहाँ पे है 200 ग्राम। मिर्ची लेने के बाद सबसे पहला काम क्या कर रही हूँ, पानी गरम दे दिया और उसमें इसको बॉईल कर लूँगी। तो ये प्रोसेस आप बिना बॉईल करके भी कर सकते हैं। गर्म पानी में इस मिर्ची को बस भिगो के रख दे, जितना देरी में बॉईल करूँगी उतना देरी ही उसको भिगो के रखना है। तो ये सॉफ्ट हो जाएगा, मुलायम हो जाएगा, पीसने में एकदम आसानी होगा। तो इसको मैं तब तक बॉईल करूँगी जब तक ये पूरी तरह से नीचे ना चले जाए और सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए, ये हो गया। आप अगर गर्म पानी में भिंगाएँगे तो 15 से 20 मिनट तक भिंगा के रखिए तो इस तरीके से हो जाएगा। उसके बाद सारा मिर्ची को निकाल के अच्छे से इसको ठंडा कर लेना है। और जो पानी जो है बॉईल किया हुआ पानी नहीं फेंक रही हूँ, पीसने के टाइम में इसी पानी का इस्तेमाल करूँगी। तो ठंडा होने के बाद बड़ा सा ग्राइंडर जार में ये सारा मिर्ची को ट्रांसफ़र कर रही हूँ। करने के बाद ज़रूरत के हिसाब से मैं उस पानी को ले रही हूँ। आगे भी ज़रूरत पड़ेगा तो इसमें से और ऐड कर दूँगी। तो इसको बहुत अच्छे से पीस लेना है, बारीक से पीस लेना है। फिर भी थोड़ा बहुत जो बीजा का ये है वो तो रहेगा ही, पूरी तरह से नहीं होगा, उसमें से वाइट वाइट दिखेगा। तो इस तरीके से पीस लिया। अब फ्लेम कर रही हूँ ऑन और उसमें रख रही हूँ पैन। गरम हो जाए तो इसमें मैं सरसों का तेल दे रही हूँ, मतलब वन से one and half table spoon कह सकते हैं आप। गरम हो जाए तो उसमें सारा मिर्ची का पेस्ट को ऐड कर दिया। ऐड करके क्या करना है, बेसिकली इसको सुखाना है और क्योंकि प्रिजर्व करना है तो इसमें वन टीस्पून मैंने विनेगर ऐड कर दिया। ऐड करके इसको बस एकदम अच्छे से सुखा लेना है। तो इसका जो कलर तो ऐसे ही बहुत बढ़िया था, फिर भी मैं और टू टीस्पून मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दिया, ताकि जब भी ये सब्ज़ी में जाए, किसी भी चटनी में जाए तो इसका कलर और ज़्यादा सुंदर दिखे, एकदम लालच आने वाला जो कलर आता है वही वाला कलर आएगा ये मिर्ची का इस्तेमाल करने से। तो इस तरीके से जब ये पैन छोड़ने लगेगा और चारों तरफ से इस तरीके से तेल निकलने लगेगा तो आप समझिए कि ये पेस्ट तैयार हो गया। और ये पेस्ट आ, मतलब इतना काम आता है, आप कोई भी चटनी में इसको डालो, जैसे लहसुन का चटनी हम लोग बनाते हैं, मिर्ची का भी चटनी बनाते हैं, मोमोज़ का चटनी हुआ, चिकन हुआ, मटन हुआ, मतलब कोई भी ये में आप इसको आसानी से डाल सकते हैं।
और ये आपने खुद प्रिपेयर किया तो ये बहुत ज़्यादा प्योर भी होगा। और जो लोग जॉब करते हैं या तो खाने का शौकीन है, उनके पास ऐसे अगर प्रिपरेशन होगा तो खाना पीना बनाने में आसानी हो जाएँगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल को। तब तक खुश रहिए, दुआओं में याद रखें। Bye bye.